हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और आपके YouTube channel Jk tech and finance में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा के बिजनेस साइकिल फंड के बारे में। इस Mutual Fund ने पिछले एक साल में 47.58% का रिटर्न निकाल के दिया है। इस फंड को डिटेल में जानेंगे दोस्तों हम इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखिएगा। पिछले तीन सालों में दोस्तों इस फंड ने 27.33% का रिटर्न निकाल के दिया है। मान लीजिए दोस्तों अगर कोई बंदा पाँच सौ रुपये की एसआईपी करता है इस Mutual Fund में अगले तीन सालों के लिए, और रिटर्न जो यहाँ पे हम मान के चलेंगे वो पिछले तीन सालों वाला जो कि 27.33% पर एनम के हिसाब से है, तो उनकी जो फंड वैल्यू बन जाएगी तीन साल बाद अप्रॉक्सीमेट अट्ठाईस हज़ार पचपन रुपये की बन जाएगी। लेकिन दोस्तों फ्यूचर में ये रिटर्न कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, उसी हिसाब से आपकी फंड वैल्यू भी ऊपर नीचे हो सकती है। ये फंड पिछले तीन सालों से चल रहा है। इस फंड का फंड साइज दोस्तों दो हज़ार आठ सौ छप्पन पॉइंट एट फोर करोड़ का है। कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं है। एग्जिट लोड चार्जेस वन परसेंट लगेंगे, कैसे वो मैं आगे बताऊंगा आपको। एक्सपेंस रेशियो दोस्तों यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री फाइव परसेंट का है। टैक्स इंप्लीकेशंस की अगर हम बात करें तो short term capital gain tax के तौर पे अगर आप अपने पैसे को एक साल से पहले निकालोगे तो बीस परसेंट का देना होगा, एक साल के बाद निकालोगे तो आपको बारह पॉइंट पाँच परसेंट का long term capital gain tax देना होगा अगर आपका रिटर्न one point two five lakh rupees पर फाइनेंशियल ईयर से ज़्यादा होगा। अगर इससे कम होगा तो भी नहीं देना होगा, अगर इससे ज़्यादा हुआ तो दोस्तों पहले 1.25 लाख पे कुछ भी नहीं देना है, उसके ऊपर के रिटर्न पे ही आपको 12.5% का long term capital gain tax देना होगा। एग्जिट लोड की दोस्तों अगर हम बात करें तो अगर आप अपने पैसे को 90 दिन से पहले पहले निकालते हो और जो आप अपना पैसा निकाल रहे हो वो 12% से ज़्यादा नहीं है तो आपको एग्जिट लोड चार्जेस नहीं लगेंगे। लेकिन अगर आप 12% से ज़्यादा निकाल रहे हो तो आपको एक परसेंट के एग्जिट लोड चार्जेस लगेंगे। लेकिन दोस्तों 90 दिन के बाद आप चाहे 12% निकालो चाहे 15% निकालो, फिर आपको कोई भी एग्जिट लोड चार्जेस नहीं लगने वाले हैं। राहुल सिंह जी पिछले दो सालों से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। ये फंड दोस्तों वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में आता है because जो आपका पैसा है वो इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट हो रहा है। CRISIL, Morning Star, Value Search, Angel One, इनमें से किसी भी एजेंसी ने इसको कोई रैंकिंग नहीं दी है क्योंकि दोस्तों ये फंड काफ़ी नया है अभी। टॉप की अगर होल्डिंग्स की बात करें इस Mutual Fund की तो सबसे ज़्यादा ये Mutual Fund आपका पैसा रिलायंस इंडस्ट्रीज में इन्वेस्ट कर रहा है 4.39%। There after आता है net C A and others, H D F C bank. उसके बाद अगर हम बात करें तो I C I C I bank, L N T, T C S, Bharti Airtel, K E C international, Cummins India में आपका टू परसेंट पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। तो दोस्तों इस फंड की सारी जानकारी हमने आपके साथ साझा कर दी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपका Mutual Fund के लिए अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में हमने सारी की सारी ऐप्स का लिंक दिया है, जो आपको सूटेबल लगे आप उस पर क्लिक करके अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।